सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे फिनोलेक्स केबल ने अपने क्वार्टर फोर के नंबर डिस्क्लोज कर दिए हैं, कैसे रहे और साथ में अनाउंसमेंट क्या हुआ है। अनाउंसमेंट की अगर बात करें तो यहाँ पर देखोगे भी आठ रुपये यानी कि चार सौ परसेंट से कंपनी ने किया है डिविडेंड का ऐलान, ठीक है। उसके बाद देखोगे भी रिजल्ट्स कैसे हैं और इसका जो इम्पैक्ट है वो हमें स्टॉक के ऊपर आखिरकार कैसा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखोगे कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स देखेंगे, all figure in rupees crore में दे रखी है, ये क्वार्टर एंडेड और ये आपको ट्वेल्व मंथ एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर बात की जाए टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू, तो अब की बार जो रहा अभी वो है एक हज़ार चार सौ पचास करोड़, जबकि प्रीवियस में एक हज़ार दो सौ छियासठ करोड़ था। प्रीवियस के सेम क्वार्टर में भी एक हज़ार दो सौ छियासठ crore. Year to year and quarter to quarter इसके रिवेन्यू में जंप है और रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस भी आप लोग देखोगे भी इंक्रीज हुआ है। तो रिवेन्यू कुल मिलाकर ठीक है, अभी प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से, सॉरी प्रीवियस ईयर से और अब इस दो हज़ार चौबीस से आप लोग कंपेयर करोगे ना फाइनेंशियल ईयर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर से, तो वहाँ से भी आप लोग देखोगे चार हज़ार पाँच सौ अठानवे करोड़ से इनकम इंक्रीज होकर चार हज़ार सॉरी पाँच हज़ार एक सौ नवासी करोड़ पर पहुँची है। इसके बाद देखोगे भी एक्सपेंसेस, एक्सपेंस कैसे हैं, एक हज़ार दो सौ इक्यावन करोड़ के प्रीवियस में क्या थी एक हज़ार निन्यानवे और प्रीवियस के सेम क्वार्टर में एक हज़ार चौरानवे। तो year to year and quarter to quarter profits के साथ, सॉरी इसका रिवेन्यू के साथ साथ जो इसका एक्सपेंस है वो भी बढ़ा है, लेकिन अब के बाद रिवेन्यू एक्सपेंस है फिर ज़्यादा है, मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया, लेकिन कितना प्रॉफिट है भाई, तो यहाँ पर देखोगे net profit for the period अगर बात करें तो प्रीवियस क्वार्टर में था अभी पचास एक सौ पचास करोड़, वहाँ से हुआ है आपके बार एक सौ छियासी करोड़ और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक सौ पचहत्तर करोड़। तो year to year and quarter to quarter profits में इसके हमें जंप देखने को मिल रहा है। वहीं अगर बात की जाए ट्वेल्व मंथ हंड्रेड की तो पाँच सौ चार करोड़ से प्रॉफिट उछल कर हो गया अभी छः सौ इक्यावन करोड़। तो प्रॉफिटेबल रिजल्ट अभी इसके बाद देखोगे अर्निंग पर शेयर ई पी एस बारह रुपये सत्रह पैसे, प्रीवियस में नौ सतासी था, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में ग्यारह चवालीस। अब बताते हुए आपको आखिरकार इसका इंपैक्ट कैसा रहेगा। लास्ट टाइम में है ना रिजल्ट, तो इसका इंपैक्ट कैसा रहेगा वो एक्सपेक्टेड रिजल्ट से पता चलेगा। जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट है, जो आप लोग देखोगे जो earning per share E P S expect किया गया था ग्यारह रुपये छः पैसे, ठीक है, ग्यारह छः का ई पी एस एक्सपेक्ट किया गया था, आया कितना बारह रुपये सत्रह पैसे, यानी कि अर्निंग पर शेयर के मामले में बीट किया है। वहीं अगर बात की जाए अभी रिवेन्यू, रिवेन्यू जो एक्सपेक्ट किया गया था वो था अभी तेरह सौ सत्तर करोड़ और आया कितना है, आया तो अभी चौदह सौ एक करोड़ रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। तो ई पी एस और अर्निंग पर शेयर के मामले में यहाँ पर कंपनी के जो रिजल्ट्स है उसने बीट किया है, इसका मतलब रिजल्ट्स अच्छे हैं और इसका जो इम्पैक्ट है वो भी हमें पॉजिटिव स्टॉक के ऊपर देखने को मिलेगा। और बाकी वीडियो को पॉज करके रिवेन्यू सेगमेंट्स यहाँ पर आप लोग देख लेना वीडियो को पॉज करके, और ये जो नोट्स है भाई इन्हें भी पढ़ लेना, ठीक है, अगर आपके पास कंपनी के शेयर है तो। ये टोटल अपडेट्स है, यहाँ पर आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट्स देखने को मिल जाएगी। And thank you for watching the video.